So hello everyone, welcome to eLearnam. एक बार फिर से स्वागत है आपका eLearnam पे। होप कि आप लोग सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे एंड होप कि आपको ये PhD and job related sessions पसंद आ रहे होंगे। तो पसंद आ रहे होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। तो उसी कड़ी में आज आगे बढ़ते हुए आज हम कुछ बात करने वाले हैं पीएचडी एडमिशन की from National Institute of Immunology, National Institute of Immunology जो कि सिचुएटेड है दिल्ली में, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी में जो पीएचडी एप्लीकेशन ओपन हो रहा है उसके बारे में कुछ डिटेल्स वगैरह शेयर करेंगे, ठीक है। तो एक समरी में बता देता हूं कि इसमें एलिजिबिलिटी जो एमएससी आपने किसी भी फील्ड में कर रखा है इसके लिए आप एलिजिबल हैं। साथ ही साथ इसमें पहले रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद रिटर्न जो क्वालिफाई करेगा वो आगे इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टेड होगा। रिटर्न में किस कोई भी JRF GATE क्वालिफिकेशन की नीड नहीं है, आप कोई भी रिटर्न एग्जामिनेशन बैठ सकता है। इस एडवर्टीजमेंट में लेकिन इन्होंने एक चीज़ क्लियर नहीं की है कि जो ऑलरेडी JRF क्वालिफाइड है क्या उन्हें रिटर्न देना है या नहीं दिया देना है। जैसे कि पिछले आ, पिछले ईयर्स में होता है कि जो JRF होते हैं उनको रिटर्न नहीं दे, दे, देना पड़ता है, वो डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हैं। तो हो सकता है कि वो जब डिटेल एडवर्टीजमेंट आए तो उसमें शायद वो क्लियर कर दें कि JRF को रिटर्न देना है कि नहीं देना है। और मैंने उन्हें ईमेल भी ड्रॉप कर दिया है, अगर कोई भी मतलब नोटिफिकेशन मुझको मिलती है तो मैं कमेंट सेक्शन में अपडेट कर दूंगा कि JRF को रिटर्न देना है कि नहीं देना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं और भी डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे NII का जो रिसर्च एरिया होता है, किसमें किसमें रिसर्च एरिया होता है, immunology, infectious chronic disease biology, molecular and cell biology, chemical biology, structural biology and computational biology. तो इन एरिया में आप, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस इंस्टीट्यूट में अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ एक चीज़ क्लियर कर दूं कि इनका जो पीएचडी प्रोग्राम होता है वो JNU से कोलैबोरेशन में होता है। लाइक like, आपको जो भी काम होगा पीएचडी का आप NII में करेंगे, सारा वर्क आप NII में करेंगे, लेकिन जो आपको डिग्री होगी वो JNU के थ्रू मिलेगी, ठीक है। बात कर लेते हैं कुछ क्वालिफिकेशंस की। तो क्वालिफिकेशंस में बोल रहा है बोल रहे हैं कि एमएससी होना चाहिए किसी भी ब्रांच, सॉरी। तो बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन ये बोल रहे कि एमएससी किसी भी साइंस के ब्रांच में, लाइक biology, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, किसी में किसी ब्रांच में आपने एमएससी कर रखा है तो आप इसके पीएचडी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं। साथ साथ MTech, MBBS, M pharma, integrated MSc means like BSc plus MSc जो फाइव इयर्स का कोर्स होता है, या फिर उससे कोई भी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन जो कि JNU के नॉर्म्स से एलिजिबल हैं, तो इसके लिए आप इस पीएचडी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं। तो एमएससी किसी भी साइंस के बैकग्राउंड से like biology, chemistry, mathematics, physics या फिर एमटेक, एम फार्मा, एमबीएस, ये सारे डिग्रियां पीएचडी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं। अब बात कर लेते हैं कितना परसेंट होना चाहिए।
तो परसेंट में इन्हें बोला कि मिनिमम आप जो tenth plus ten plus two means twelfth में आपके पास सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और बीएससी एमएससी में एग्रीगेट फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। तो ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और बीएससी एमएससी में फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। और साथ ही साथ जो भी रिजर्व कैटेगरी होंगी like OBC, SC ST, PW, EWS, इनको फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। लाइक कि अगर उनका ट्वेल्थ में फिफ्टी फाइव परसेंट है तो भी एलिजिबल है और एमएससी बीएससी में फिफ्टी परसेंट है तो भी एलिजिबल है। ठीक है, तो जनरल के लिए sixty percent in twelfth and fifty five percent in MSc BSc और बाकी रिजर्व कैटेगरीज के लिए पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन है, like fifty five percent in twelfth and fifty percent in MSc BSc. और लाइक कि जो कैंडिडेट्स अभी मतलब इस अपीयरिंग में है, लाइक अपने एमएससी के लास्ट सेमेस्टर में, और वो दो जनवरी 2024 तक अपनी डिग्री खत्म कर लेंगे तो भी इसके लिए एलिजिबल है। ठीक है, और बात कर लेते हैं रिजर्वेशन की, तो रिजर्वेशन भी लगेगा इसमें, लाइक 50% सीट्स एससी के लिए एलिजिबल है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट एस टी के लिए, ट्वेंटी सेवन परसेंट ओबीसी के लिए। और जो नंबर ऑफ सीट्स होगी वो जब एप्लीकेशन का डिटेल वर्जन आएगा तो उसमें मेंशन होगा कितने सीट्स अवेलेबल हैं। ठीक है, और ईडब्ल्यूएस के लिए भी टेन परसेंट रिजर्वेशन है जैसा कि होता है। ठीक है, तो लाइक एससी के लिए फिफ्टीन परसेंट रिजर्वेशन है, ओबीसी के लिए ट्वेंटी सेवन परसेंट रिजर्वेशन है, एसटी के लिए सेवन पॉइंट फाइव परसेंट रिजर्वेशन है और ईडब्ल्यूएस के लिए टेन परसेंट रिजर्वेशन है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और डिटेल्स के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेक्शन सबसे पहले आपका एक सीबीटी मोड में एंट्रेंस टेस्ट होगा 29 अक्टूबर 2023 को। ठीक है, उसके बाद शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट वेबसाइट पे 10 नवंबर को आ जाएगी। देन उसके बाद 27 नवंबर को इंटरव्यू होगा। तो सबसे पहले रिटर्न होगा लाइक 29 अक्टूबर को, उसके बाद जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उनकी लिस्ट 10 नवंबर को एनआईए की वेबसाइट पे आ जाएगी। देन उसके बाद 27 नवंबर का इंटरव्यू होगा। ठीक है, तो उसके बाद जो भी कैंडिडेट सिलेक्शन सेलेक्ट होंगे वो जेएनयू में इनरोल कर दिए जाएंगे पीएचडी प्रोग्राम के लिए। ठीक है, और जो पीएचडी प्रोग्राम होगा वो थर्ड जनवरी 2024 को स्टार्ट होगा। ठीक है, समझ गए। सबसे पहले रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, रिटर्न जो क्लियर करेगा वो इंटरव्यू के लिए जाएगा और इंटरव्यू के लिए जो क्लियर करेगा वो पीएचडी में इनरोल हो जाएगा फ्रॉम जेएनयू। नेक्स्ट बढ़ते हैं फेलोशिप के बारे में। तो जो भी पीएचडी प्रोग्राम के लिए फेलोशिप होगा उन्हें एनआईआई खुद फेलोशिप देगा 31,000 के। तो एनआईआई खुद फेलोशिप देगा 31,000 का। बाकी जो लोग CSIR UGC है वो क्वालिफाई करके आएंगे वो अपने फंडिंग एजेंसी से फेलोशिप ले सकते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीजर की, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पे जाना है।
इस लिंक पे जाके आपको अप्लाई करना है। और बात कर लेते हैं फीस की, तो सबसे पहले जनरल ओबीसी के लिए जो फीस होगी 1200 की होगी और बाकी candidates S C, S T, P W, E W S के लिए 1600 फीस होगी। ठीक है, तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए फीस होगी 1200 और बाकी कैंडिडेट्स हम S C, S T, P W, E W S उनके लिए फीस होगी 600 और बाकी वुमेन कैटेगरी के उन्होंने कुछ स्पेसिफिक मेंशन नहीं किया है तो वही फीस रहेगी। और एप्लीकेशन फॉर्म 22 अगस्त से स्टार्ट होगा, 22 सितंबर तक रहेगा, तो आप 22 से 23 सेकेंड सितंबर तक भर सकते हैं। और लास्ट डेट का वेट मत करिए क्योंकि लास्ट डेट पे वेबसाइट हैंग होने लगती है, पर प्रॉब्लम होती है, तो जैसे ही फॉर्म आए तो विद इन 1 वीक आप भर लीजिएगा। और किसी भी टेक्निकल क्वेरी के लिए आप इन दोनों मेल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और बात कर लेते हैं लाइक इंपॉर्टेंट की, तो इन्होंने बोला सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म जो है 22 अगस्त से स्टार्ट होगा, 29 सितंबर तक आप फिल सक-, कर सकते हैं। लाइक आपके पास 1 मंथ का वक्त होगा, लेकिन आप लास्ट डेट का वेट मत करिएगा, उससे पहले ही फिल कर लीजिएगा। और एडमिट कार्ड जो 7 अक्टूबर तक, अ, मिल जाएगा। उसके बाद एग्जाम, रिटर्न एग्जाम होगा 29 अक्टूबर को। जो रिजल्ट, एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट होगा वो 10 नवंबर को आएगा और इंटरव्यू 27 को होगा। और अच्छी बात है कि ऑनलाइन इंटरव्यू होगा। ठीक है, और वुमेन कैंडिडेट्स लाइक कि इंक्रीज किए जा रहे हैं, पता नहीं क्यों मेल को क्यों इंक्रीज नहीं कर रहे हैं, सो बात की बात है। तो इसके बाद जैसे इनका डिटेल एडवर्टाइजमेंट, डिटेल वाउचर आएगा उस पर भी मैं हम डिस्कशन करेंगे, तो डिटेल वाउचर में क्लियर हो जाएगा कि JRF कैंडिडेट्स को रिटर्न देना है कि नहीं देना, साथ साथ नंबर ऑफ सीट्स क्या होंगे और बाकी डिटेल एलिजिबिलिटी भी आ जाएगी। ठीक है, तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जिन्होंने JRF क्वालिफाई नहीं किया, जिन्होंने GATE क्वालिफाई नहीं किया, तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप रिटर्न क्वालिफाई कर, करके रिटर्न निकाल के आप यहाँ पीएचडी एनरोल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरी 31,000 Fellowship भी मिलेगी। ठीक है, और कोई क्वेरी होगी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर रिजॉल्व करेंगे। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो उसे जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Take care and bye bye.